Nurses Hub, my name is Kirti. तो यहाँ पर हम आज डिस्कस करने वाले हैं official answer key of community health officer, जो कि एग्ज़ाम 27 जून को हुआ था। तो जिन भी लोगों ने पेपर दिया था उनको मैं बता दूं कि आप लोग के लिए ये आंसर की, जिनने पेपर दिया है, यदि जिसका फर्स्ट शिफ्ट में रहा तो उसको फर्स्ट शिफ्ट की, इसका सेकंड शिफ्ट में रहा तो वो लोग अपनी आंसर की पर्सनली चेक कर सकते हैं आपके कितने मार्क्स आए हैं, आपने कितने मार्क्स आए हैं। तो आप इस तरीके से चेक कर सकते हैं कि आपके कितने आंसर सही हैं और कितने गलत। तो यहाँ पर हम फर्स्ट शिफ्ट की आंसर की के बाद इसके तुरंत बाद सेकंड शिफ्ट की भी देख लेंगे, ताकि जब भी आप लोग अपकमिंग टाइम में एग्ज़ाम देते हैं या फिर जिन भी लोगों ने फर्स्ट शिफ्ट का पेपर दिया वो सेकंड शिफ्ट की देख सकें। तो ये फर्स्ट शिफ्ट की है, सेकंड शिफ्ट की भी आपको इसी आंसर की के बाद दिखाई जाएगी। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आया था और जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही साथ बेल आइकॉन बटन को प्रेस करें जिससे कभी भी वीडियोस पब्लिश हो नोटिफिकेशन आए आप लोग वीडियोस देख सकें। तो यहाँ पर इस आंसर की को आपके साथ शेयर करने का मेरा एक मोटिव और आप ये भी कह सकते हैं कि एक तरीके की खुशी भी है मुझे कि मैंने एटलीस्ट जितना आपको पढ़ाया, काम आपका था पढ़ना, मैंने अपनी तरफ से जितनी कोशिश की, पेपर बहुत ही अच्छा आया है। एटलीस्ट जिन भी लोगों ने इस चैनल से पढ़ा है उनके पर्सनली बहुत ज़्यादा मैसेज आ रहे हैं कि मेरे इतने मार्क्स आए हैं, कोई बोल रहा मेरे सेवेंटी हैं, कोई बोल रहा मेरे एट्टी आए हैं इवन। तो उन सभी के लिए कॉन्ग्रेचुलेसन, क्योंकि जिनके सेवेंटी एट्टी तक आए हैं तो उनका हो तो जाएगा, फिक्स है। तो यहाँ पर हम देखेंगे पूरी आंसर की। टोटल हंड्रेड एमसीक्यूज आपके आए थे, पेपर हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आया हुआ था। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आया था, the term thrombocytopenia means. तो थ्रोम्बोसाइटोपनिया का मतलब क्या है? ऑप्शन में weakness of platelet aggregation, low platelet count, increased platelet count या फिर नॉर्मल प्लेटलेट काउंट। तो थ्रोम्बोसाइटोपनिया का मतलब है लो प्लेटलेट्स काउंट। एपनिया का मतलब क्या आप सभी को पता है कि एपनिया जहाँ पर वर्ड जुड़ जाता है that means किसी चीज़ की कमी है। तो थ्रोम्बोसाइटोपनिया का मतलब यहाँ पर क्या है? लो प्लेटलेट काउंट, प्ले, कम प्लेटलेट काउंट। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, the function of flame cells is. तो फ्लेम सेल्स का क्या फंक्शन है? ज्वाला कोशिका। ऑप्शन में आया था एक्सक्रीशन, डाइजेशन, रेस्पिरेशन या फिर प्रोडक्शन। तो जो फ्लेम सेल्स होती हैं ये एक्सक्रीटरी सिस्टम में क्या करती हैं, हेल्प करती हैं। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? एक्सक्रीशन, जो भी वेस्ट है उसको बॉडी से बाहर निकालने का काम करती हैं। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा आपका? एक्सक्रीशन। नेक्स्ट आया था, which of the following is a bleeding disorder. इनमें से ब्लीडिंग डिसऑर्डर कौन सा है? हम इसको थोड़ा और जूम कर लेते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन था which of the following is a bleeding disorder. Option में था ल्यूकेमिया, एनीमिया, हीमोफीलिया फिर ल्यूकेमिया। तो यहाँ पर ब्लीडिंग डिसऑर्डर पूछा है, तो इनमें से ब्लीडिंग डिसऑर्डर कौन सा है? हीमोफीलिया। ल्यूकेमिया, ल्यूकेमिया और एनीमिया ये ब्लीडिंग डिसऑर्डर नहीं है। जो हीमोफीलिया है वो क्या है? ब्लीडिंग डिसऑर्डर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, Saliva contains an enzyme that acts upon which of the following nutrients. तो लार में जो एंजाइम होते हैं वो किस न्यूट्रिएंट्स पर वर्क करते हैं? ऑप्शन में प्रोटीन, फैट, स्टार्च या फिर मिनरल्स। तो जो भी सलाइवा में कंटेनिंग एंजाइम होते हैं वो किस तरीके के होते हैं? स्टार्च। किस पर डिपेंड होते हैं? स्टार्च पर। नेक्स्ट है यहाँ पर the rate of drug absorption is greatest in the, तो ड्रग्स का सबसे ज़्यादा एब्जॉर्प्शन कहाँ पर होता है, जो मेडिसिन हम लेते हैं उनका? ऑप्शन में large intestine, stomach, gall bladder या फिर स्मॉल इंटेस्टाइन। तो हम सभी को पता है कि मोस्टली जितनी भी ड्रग होती है उनका एब्जॉर्प्शन कहाँ पर होता है? स्मॉल इंटेस्टाइन में। इन केस आपको एग्जाम में मेटाबॉलिज्म पूछते हैं, ड्रग मेटाबॉलिज्म, तब आपको कहना है लीवर, क्योंकि मोस्टली ड्रग को मेटाबोलाइज कौन करता है? लीवर। यदि एब्जॉर्प्शन पूछते हैं तो कौन करता है? Small intestine. Next question है यहाँ पर, which of the following bone is called collar bone. तो कॉलर बोन कौन सी बोन कहलाती है? ऑप्शन में आता है एसिटाबुलम, पेल्विक, स्कैपुला या फिर क्लेविकल। तो कॉलर बोन कौन सी बोन कहलाती है? Clavicle. So here is the right answer is clavicle. Next आया था next question, question number seven, which one of the following is the master gland of the endocrine system. तो एंडोक्राइन सिस्टम की मास्टर ग्रंथि कौन सी है? ऑप्शन में पैंक्रियास, पिट्यूटरी, थायराइड या फिर एड्रिनल। तो एंडोक्राइन सिस्टम की जो मास्टर ग्लैंड है वो क्या है? पिट्यूटरी ग्लैंड, जिसको मास्टर ग्रंथि के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following allows air to pass into the lungs. तो इनमें से क्या है जो एयर को अलाउ करता है लंग्स से पास होने के लिए? ऑप्शन में आओटा, इसोफेगस, हार्ट या फिर ट्रैकिया। क्वेश्चन है which of the following allows air to pass into the lungs. तो वो क्या है? ट्रैकिया। ट्रैकिया का क्या करती है? आपने नोस्ट्रल से, नोज से जो एयर इनहेल की, एक्सहेल की, इनहेल की, तो वो कहाँ से पास होती है? ट्रैकिया के through, bronchi and then lungs. तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? ट्रैकिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है the membrane that separate auditory canal from middle ear. तो ऐसी मेम्ब्रेन है जो क्या करती है? मिडिल ईयर को सेपरेट करती है ऑडिटरी कैनाल से। तो वो क्या है? ऑप्शन में आया था Eustachian tube, tympanic membrane, labyrinth या फिर पिन्ना। तो जो मेम्ब्रेन क्या करती है? मिडिल ईयर को ऑडिटरी कैनाल, ऑडिटरी ऑसिफिल्स होते हैं उनसे सेपरेट करती है, वो क्या है? Tympanic membrane. Next question है in the demographic cycle is high stationary stage is characterized by. तो डेमोग्राफिक साइकिल में हाई स्टेशनरी स्टेज क्या रिप्रेजेंट करती है, क्या विशेषता है उसकी? ऑप्शन में high birth rate and high death rate, the death rate begins to decline while the birth rate remains unchanged, the death rate declines still further and the birth rate tends to fall, low birth and low death rate.
तो जो डेमोग्राफिक साइकिल में हाई स्टेशनरी स्टेज शो करती है क्या? High birth rate and high death rate, जिसको जो दूसरा टर्म में यूज किया जाता है वो क्या है? पॉपुलेशन डिसफ्रिक्वेंसी। तो यहाँ पर हाई स्टेशनरी स्टेज का मतलब क्या है? ज़्यादा बर्थ रेट और ज़्यादा डेथ रेट। नेक्स्ट है maternal mortality rate is expressed in terms of. तो मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट किस टर्म में एक्सप्रेस की जाती है? वन लाख में, राइट। तो यहाँ पर आपका आंसर यहाँ पर क्या होगा? फोर्थ, वन लाख पर। नेक्स्ट है यहाँ पर in India high birth rate is due to all of the following reasons except. तो भारत में हाई बर्थ रेट के सभी कारण हैं किसी एक को छोड़कर। ऑप्शन में है यहाँ पर early puberty, universality of marriage, early marriage, high level of literacy. तो भारत में सभी कारण हैं किसके? हाई बर्थ रेट के, किसी एक को छोड़कर। मतलब कि जो हाई बर्थ रेट का कारण नहीं है तो वो क्या है? High level of literacy. तो आंसर क्या होगा यहाँ पर? हाई लेवल ऑफ लिटरेसी, साक्षरता का उच्च स्तर। नेक्स्ट है यहाँ पर population statistics include indicator that measures all of the following except. यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन एक्सेप्ट करके आए थे कि ये नहीं है। तो पॉपुलेशन स्टैटिस्टिक्स में फिर जनसंख्या के आंकड़ों में जो इंडिकेटर्स मेजर करते हैं वो सभी हैं किसी एक को छोड़कर। ऑप्शन में पॉपुलेशन साइज that mean जनगणना, सेक्स रेशियो लिंग अनुपात, dependency ratio ratio morbidity rate. तो जो पॉपुलेशन स्टैटिस्टिक्स में सभी इंडिकेटर इंक्लूड किए जाते हैं किसी एक को छोड़कर, तो क्या है? मॉर्बिडिटी रेट, रुग्णता दर। कोई भी मॉर्बिड कंडीशन है उसके लिए कोई भी बीमारी है तो वो पॉपुलेशन स्टैटिस्टिक्स में इंक्लूड नहीं की जाती। नेक्स्ट क्वेश्चन है the number of pregnancies in a year to married woman in the age 15 to 45 is 44 is called as. तो the ratio of number of pregnancy in a year to married women in the age of 15 to 44 तक, तो क्या कहलाएगा? ऑप्शन में ग्रॉस रिप्रोडक्शन रेट जिसको जी आर आर कहते हैं, N R R net reproduction rate, pregnancy rate या फिर मैरिज रेट। तो ये 15 से 44 साल तक की विवाहित महिलाओं के अनुपात को यदि इन्होंने प्रेगनेंसी ली है तो वो क्या कहलाएगा? Pregnancy rate. नेक्स्ट है यहाँ पर the constant presence of a disease और an infectious agent within a given geographical area it's known as. तो यहाँ पर कोई भी डिसीज है एक जो एक इन्फेक्शियस एजेंट के द्वारा हुई है या फिर इन्फेक्शियस एजेंट है जो कि एक लिमिटेड पॉपुलेशन एरिया में फैला है, वो क्या कहलाएगा? ऑप्शन है पेंडेमिक, एपिडेमिक, एंडेमिक या फिर स्पोरेडिक। तो ये कहलाएगा एपिडेमिक।
Next is the person, animal, object or substance from which an infectious agent passed or is disseminated to the host is called. तो ये कोई पर्सन, एनिमल, ऑब्जेक्ट या फिर कोई भी वस्तु है जो कि एक इन्फेक्शियस एजेंट से रही है या फिर कोई होस्ट उसमें टच किया है तो वो क्या कहलाएगा? ऑप्शन में रिजर्वर, सोर्स, करियर या फिर लेटेंट इन्फेक्शन। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा सोर्स, कि जो पर्सन है, एनिमल, ऑब्जेक्ट, सब्सटेंस या फिर कोई भी ऐसा पर्सन जो उस इन्फेक्शियस एजेंट के कांटेक्ट में आया हो तो क्या कहलाएगा? सोर्स। नेक्स्ट है when two live vaccine are required it should be given. तो दो लाइव वैक्सीन देने की ज़रूरत कब पड़ेगी, कब देना चाहिए? ऑप्शन में सिमुल्टेनियसली या different site, simultaneously in the same site, both together as IV, all of these. तो यहाँ पर दो लाइव वैक्सीन रिक्वायर्ड हैं तो क्यों पड़ेगी इनकी ज़रूरत? सिमुल्टेनियसली या डिफरेंट साइट, क्योंकि वैक्सीन इंट्रावीनस रूट के थ्रू नहीं दी जाती हैं, ये चीज़ आप याद रखें। सेम साइट पर नहीं दी जा सकती हैं। कोई एक कोई दो लाइव वैक्सीन है यदि तो उनको सेम साइट पर नहीं दिया जा सकता है, तो इसीलिए एक ही यदि साथ में ही देना है तो दो अलग अलग जगहों पर आप इनको दे सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर when antibodies produced in one body are transferred to another to induce protection against disease it is called. तो कोई भी एंटीबॉडीज प्रोड्यूस हुई हैं एक बॉडी से, उनको किसी दूसरे बॉडी में इंट्रोड्यूस करवाना है तो ये क्या कहलाएगा? ऑप्शन में है active immunity, herd immunity, passive immunity या फिर सेलुलर इम्यूनिटी। तो ये कहलाएगा पैसिव इम्यूनिटी, क्योंकि ये हमारी बॉडी से किसी दूसरे की बॉडी में ट्रांसफ़र करवाई जानी है तो क्या कहलाएंगी? Passive immunity. Next है यहाँ पर episiotomy has to be done during. तो एपिजियोटॉमी और पेरिनियोटॉमी कब की जाती है? ऑप्शन में first stage of labour, second stage of labour, third stage of labour या फिर नन ऑफ these. तो एपिजियोटॉमी और पेरिनियोटॉमी कब की जाती है? जब cervix completely fully ten centimetre dilate हो जाए उसके बाद, तो उसके बाद की प्रोसेस क्या कहलाती है? Second stage of labour. So here the right answer is second stage of labour. Next है यहाँ पर a woman who never given birth to a child, ऐसी महिला जिसने कभी भी बच्चे को जन्म ना दिया हो क्या कहलाएगी? ऑप्शन में नली पैरा, नली ग्रेविडा, प्रीमी पैरा या फिर पार्चुरेंट। तो पार्चुरेंट का मतलब होता है जन्म देने की प्रक्रिया। तो यहाँ पर आपसे पूछा है कि who never given birth to a child that means nullipara. तो वुमेन क्या कहलाएगी? Nullipara.
नेक्स्ट है यहाँ पर A peptide hormone produced almost exclusively by the corpus luteum of the pregnancy is. तो ऐसा पेप्टाइड हार्मोन जो कि कॉर्पस ल्यूटियम के द्वारा कम्प्लीटली सीक्रेट होता बनता है, तो वो कौन सा है? ऑप्शन में लेप्टिन, रिलैक्सिन, एस्ट्रॉइल या फिर पैप ए। तो हार्मोन क्या है? रिलैक्सिन, जो कि कम्प्लीटली कहाँ से बनता है? कॉर्पस ल्यूटियम से। Next is increased pigmentation in the face during pregnancy is called. तो प्रेगनेंसी में जो फेस पर पिगमेंटेशन आ जाते हैं क्या कहलाते हैं? ऑप्शन में linea nigra, striae gravida, chloasma, caput medusae. तो प्रेगनेंसी में जब पिगमेंटेशन ज़्यादा हो जाता है तो इसके कारण बोथ चीक्स, नोज, फोरहेड और चिन पर क्या हो जाते हैं, कुछ स्पॉट जैसे बन जाते हैं, इनको प्रेगनेंसी मास्क भी कहा जाता है। तो क्या है? Chloasma. Next is the thin serous fluid secreted from breast during the first 24 hour to 48 hour of its called. तो ब्रेस्ट से आफ्टर डिलीवरी के बाद 24 से 48 घंटों तक, फर्स्ट 24 टू 48 आवर तक जो थिन सीरस फ्लूइड सीक्रेट होता है क्या कहलाता है? ऑप्शन में fore milk, hind milk, colostrum या फिर ऑल ऑफ these. तो मिल्क क्या कहलाता है? कोलोस्ट्रम, क्योंकि ये 24 से फर्स्ट 24 टू 48 आवर तक ही सीक्रेट होता है। नेक्स्ट है यहाँ पर the essential obstetric care provided under RCH phase first is all of the following except. तो आरसीएच फेज फर्स्ट के अकॉर्डिंग सभी एसेंशियल ऑब्स्टेट्रिक केयर प्रोवाइड करवाई जाती हैं किसी एक को छोड़कर, एक्सेप्ट है यहाँ पर। ऑप्शन में early registration of pregnancy, provision of minimum 10 antenatal checkup by ANM और medical officer, provisional of safe hospital और home delivery, provision of 3 postnatal checkup. तो जो सेवा आरसीएच फेज फर्स्ट में प्रोवाइड नहीं करवाई जाती वो क्या है? Minimum 10 antenatal checkup by ANM और मेडिकल ऑफिसर। ये सेकंड जो आरसीएच की फेज सेकंड है उसमें करवाया जाता है, फेज फर्स्ट में नहीं होता। नेक्स्ट है benefit of kangaroo mother care all of the following except. तो कंगारू मदर केयर के केएमसी के सभी फायदे हैं किसी एक को छोड़कर। ऑप्शन में improve mother baby bond, increase milk production in mother, increase infection in babies, keep baby warm. तो कंगारू मदर्स केयर से बेबी को इन्फेक्शन से हम बचा सकते हैं, ना कि इन्फेक्शन होगा। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? Increase infection in the babies. Next है यहाँ पर pregnant women should visit the antenatal clinic twice a month during which of the following month of pregnancy. तो एक प्रेग्नेंट मदर को क्या करना है, एटलीस्ट कितनी एंटीनेटल विजिट में दो महीने में एक बार जाती है clinic, twice a month, sorry महीने में दो बार क्लिनिक जाती है प्रेगनेंसी में। तो कौन से महीने में, एक महीने में दो बार क्लिनिक पर जाना है चेकअप के लिए। ऑप्शन में six month, seven month, eight month या फिर नाइन मंथ। तो कब जाना है? एट मंथ में, आठवें महीने में एवरी फिफ्टीन और फोर्टीन डेज में क्या करना है आपको, अपने चेकअप के लिए जाना है। नेक्स्ट है यहाँ पर the objective of antenatal care are all of the following except. तो एंटीनेटल केयर के सभी ऑब्जेक्टिव हैं किसी एक को छोड़कर। ऑप्शन में to promote and protect the health of the mother, to prevent adolescent pregnancy, to reduce infant mortality, infant and maternal mortality, to attend under five accompanying the mother. तो यहाँ पर आपको क्या नहीं है जो एंटीनेटल केयर के ऑब्जेक्ट नहीं है, तो क्या टू प्रिवेंट एडोलेसेंट प्रेगनेंसी, क्योंकि एंटीनेटल केयर में ऑलरेडी आप प्रेग्नेंट हैं, तो यहाँ पर आप किस तरीके से एडोलेसेंट प्रेगनेंसी को प्रिवेंट कर पाएंगे। नेक्स्ट है यहाँ पर at twenty week of pregnancy uterine fundus is palpable at. तो बीस वीक की प्रेगनेंसी में यूट्राइन फंडस कहाँ पर पाल्पेबल होगा? ऑप्शन में abdomen, lower border of umbilicus, just below the xiphisternum, at the level of xiphisternum. तो ट्वेंटी वीक की प्रेगनेंसी में कहाँ पर होगा? Lower border of the umbilicus में। कहाँ पर? Lower border of the umbilicus में। नेक्स्ट है यहाँ पर the immunoglobulin which protect the newborn against enteric infection. तो कौन सा इम्यूनोग्लोबुलिन है जो न्यूबॉर्न बेबी को एंट्रिक इन्फेक्शन से बचाएगा? ऑप्शन में है I G A, I G D, I G G या फिर आई जी एम। तो जो इम्यूनोग्लोबुलिन प्रोटेक्ट करेगा न्यूबॉर्न बेबी को एंट्रिक इन्फेक्शन से वो क्या होगा? I G A, immunoglobulin A. Next है यहाँ पर the recommended dose of vitamin A supplement to be administered orally once in every six month for a three year old child is. तो यदि किसी तीन साल के बच्चे को क्या करना है, हर छः महीने में एक बार ओरल रूट से विटामिन ए सप्लीमेंट देना है, तो उस विटामिन ए सप्लीमेंट की मात्रा कितनी होनी चाहिए? ऑप्शन में पाँच हज़ार आयु, पचास हज़ार आयु, वन लाख या फिर टू लाख आयु। तीन साल के बच्चे को एवरी सिक्स मंथ में ओरल डोज देना है विटामिन ए का, तो कितना देंगे हम? दो लाख यूनिट। एवरी सिक्स मंथ के गैप में ही ये दिया जाता है क्योंकि। नेक्स्ट है यहाँ पर in children with diarrhoea the main aim of O R S therapy is to. तो बच्चों में डायरिया है तो ओ आर एस थेरेपी दी जाती है, तो इस ओ आर एस का मेन एम क्या रहेगा? ऑप्शन में prevent dehydration, reduce mortality, to correct water and electrolyte deficit, all of the above. तो ओ आर एस का मेन काम क्या है? ये सभी।
नेक्स्ट है यहाँ पर first dose of hepatitis B is given at. तो पहला डोज हेपेटाइटिस ए का कब दिया जाता है? ऑप्शन में at the birth, 14 week, 6 month या फिर 9 मंथ। तो हेपेटाइटिस बी का फर्स्ट डोज दिया जाता है at the birth and then pentavalent vaccine add कर दिए जाते हैं 6 10 14, मतलब 6 10 14 वीक्स में दिए जाते हैं, तो पेंटावेलेंट में ऐड हो जाते हैं। But first dose separately hepatitis B का कब दिया जाता है? जन्म के समय, at the birth. Next is pellagra is cause due to deficiency of. तो पेलाग्रा किसकी कमी के कारण होता है? ऑप्शन में राइबोफ्लेविन, नियासिन, पायरिडॉक्सिन या फिर फॉलेट। तो पेलाग्रा किसकी कमी के कारण होता है? नियासिन या फिर विटामिन बी थ्री की कमी के कारण। Next is the route of administration of DPT vaccine. तो डीपीटी वैक्सीन किस रूट से दी जाती है? ऑप्शन में इंट्राडर्मल, सबक्यूटेनियस, इंट्रामस्कुलर या फिर इंट्रावीनस। तो डीपीटी वैक्सीन कहाँ दी जाती है? इंट्रामस्कुलर रूट के द्वारा। Next is the most preferred vaccination site for hepatitis B vaccine in infant is. तो हेपेटाइटिस बी वैक्सीन का मोस्ट प्रेफर्ड साइट क्या है इन्फेंट में? तो सभी को पता है कि जो बच्चों में, सॉरी स्पेसिफिकली इन्फेंट्स में जितनी भी इंट्रामस्कुलर वैक्सीन दी जाती हैं कहाँ पर दी जाती हैं? वास्टस लेटरलिस मसल्स में। और हेपेटाइटिस बी आईएम रूट से दी जाती है। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? Vastus lateralis muscles. Next है pentavalent vaccine is given at. तो पेंटावेलेंट वैक्सीन के लिए एक एज क्या है जिसमें पेंटावेलेंट वैक्सीन दी जाती है? 4 8 12 weeks, 5 10 14 15 weeks, 6 10 14 weeks या फिर 4 8 16 वीक। तो एवरी वैक्सीनेशन के लिए एटलीस्ट 4 वीक का गैप देना जरूरी है। और जो पेंटावेलेंट वैक्सीन है ये दी जाती है 6 वीक, 10 वीक एंड 14 वीक्स में। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? Third, 6 10 and 14 weeks. Next है यहाँ पर weekly iron folic acid supplementation W I F S programme is mean for. तो weekly iron folic acid supplementation programme किसके लिए है? ऑप्शन में adolescent girls and lactating mother, adolescent boys, pregnant mother and lactating mother, pregnant women, adolescent boys and girls. तो ये किसके लिए? Adolescent boys and girls. तो राष्ट्रीय किशोर स्वास्थ्य कार्यक्रम, जो कि राष्ट्रीय किशोर स्वास्थ्य कार्यक्रम जिसका नाम है weekly iron and folic acid supplementation programme, तो किसके लिए है? एडोलेसेंट बॉयज एंड गर्ल्स के लिए। Next is the adolescent health programme provides iron and folic acid supplementation on. तो यहाँ पर पहले पूछा कि जो एडोलेसेंट बॉयज़ एंड गर्ल्स के लिए प्रोग्राम लाया है तो किसके लिए? एडोलेसेंट बॉयज़ एंड गर्ल्स के लिए। अब then next पूछा कि एडोलेसेंट हेल्थ प्रोग्राम है, इसमें आयरन फॉलिक एसिड की कितनी सप्लीमेंटेशन प्रोवाइड करवाई जाती है। ऑप्शन में all days, fixed day every week, once a month, once every 2 month.
तो फिक्स्ड डे एवरी वीक। तो जो एडोलेसेंट हेल्थ प्रोग्राम है girls and boys, adolescent girls and boys के लिए, तो इसमें जो iron folic acid supplementation provide करवाए जाते हैं, हर हफ्ते का एक दिन निश्चित किया जाता है कि इस दिन डिस्ट्रीब्यूशन होगा आईएफए टैबलेट का। Next is to maintain the health of adolescent and for control of helminthes infection tab albendazole is administered. तो हेल्थ एडोलेसेंट की हेल्थ हमें क्या करना है, मेंटेन करना है, तो उनमें हेलमिंथिक इन्फेक्शन से बचाने के लिए एल्बेंडाजोल का कितना डोज दिया जाता है। ऑप्शन में once a year, twice a year, three times a year या फिर once every three month. Albendazole twice a year, एक साल में दो बार एवरी सिक्स मंथ में दी जाती है। Next is the only way to limit the size and control the interval between births is by. तो एक यहाँ पर कहा है कि जो लिमिट साइज को कंट्रोल करना है, साइज और कंट्रोल करना है किसको, बर्थ के बीच में यदि हमें, तो क्या यूज़ करेंगे हम। ऑप्शन में reducing maternal mortality, family planning, health counselling या फिर D all of the above. तो ये सभी पॉइंट्स हम यूज़ कर, सॉरी यहाँ पर कहा है कि हमें फैमिली की साइज को कम करना है और कंट्रोल करके रखना है, बढ़ाना नहीं है परिवार को जन्म के लिए स्पेशली। तो क्या यूज़ किया जाएगा, फैमिली प्लानिंग सर्विसेज के द्वारा ही, फैमिली प्लानिंग मेथड अपना कर ही हम क्या करेंगे, जो लिमिट है एक फैमिली में, इन family method, family planning method को यूज़ करके हम बर्थ कंट्रोल कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर measles is caused by, measles का कॉजेटिव एजेंट पूछा है। ऑप्शन में varicella zoster, RNA paramyxovirus, rubella virus, influenza virus. तो मीजल्स का जो कॉजेटिव एजेंट है वो क्या, RNA paramyxovirus. Next is national vector borne disease programme covers the following disease except. तो national vector borne disease control programme में छह डिसीज कंट्रोल की जाती हैं, यहाँ पर पूछा है किसी एक को छोड़कर। ऑप्शन में malaria, leprosy, chikungunya, Japanese encephalitis. तो malaria, chikungunya, dengue, Japanese encephalitis ये इसमें इंक्लूडेड है, लेप्रोसी इसका पार्ट नहीं है। टोटल सिक्स डिसीज है जो national vector borne disease control programme में कवर की जाती हैं। नेक्स्ट है the kala azar fever is transmitted through the bite of. तो काला अजर फीवर है जो किसके काटने से होगा? ऑप्शन में dragon fly, tsetse fly, sand fly या फिर ऑल ऑफ the above. तो ये होता है सैंड फ्लाई के काटने के कारण काला अजर। नेक्स्ट यहाँ पर all of the following infection are caused by RNA virus except. तो यहाँ पर सभी इन्फेक्शन है जो आरएनए वायरस के द्वारा हो रहे हैं किसी एक को छोड़कर। ऑप्शन में पोलियोमाइलाइटिस, मम्प्स, रुबेला या फिर स्मॉल पॉक्स। तो जो आरएनए वायरस नहीं है वो क्या है, स्मॉल पॉक्स। स्मॉल पॉक्स क्या है, एक आरएनए वायरस नहीं है।
Next है यहाँ पर in following which disease is caused by varicella zoster. तो इनमें से कौन सी डिसीज है जो वेरीसेला जूस्टर के द्वारा होगी? तो वो है यहाँ पर चिकन पॉक्स। क्या है? Chicken pox. ऑप्शन में डिप्थीरिया, लेप्रोसी, सिफिलिस या फिर चिकन पॉक्स। नेक्स्ट है यहाँ पर when the diarrhoea last for more than fourteen days it's called. जब डायरिया चौदह दिनों से ज़्यादा हो तक हो जाए तो क्या कहलाएगा? ऑप्शन में dysentery, acute watery diarrhoea, persistent diarrhoea या फिर ऑल ऑफ these. तो चौदह दिनों तक से ज़्यादा डायरिया हो जाता है तो ये क्या कहलाएगा? Persistent diarrhoea. Next is a protozoal disease caused by infection with parasites of the genus Plasmodium is. तो जो प्रोटोजोअल डिसीज है, जो पैरासाइट के जो जीन है वो क्या है? प्लाज्मोडियम। तो इसके कारण क्या हो सकता है? ऑप्शन है टाइफॉइड, मलेरिया, डेंगू या फिर ड्रैकुनकुलोसिस। तो प्लाज्मोडियम के द्वारा क्या होता है? मलेरिया। प्लाज प्लाज्मोडियम की चार स्पीसीज होती हैं जो कि मलेरिया के होने का कारण बनती हैं। यहाँ पर क्या होगा प्लाज्मोडियम से? Malaria. Next is all of the following infection are transmitted through exposure to infectious blood are all except. तो यहाँ पर सभी जितने भी इन्फेक्शन है, ब्लड यदि इन्फेक्शियस ब्लड ट्रांसमिट किया जाता है तो होंगे किसी एक को छोड़कर। ऑप्शन में है hepatitis B, hepatitis C, hepatitis E, H I V. तो hepatitis B, C and H I V ये तीनों ब्लड ट्रांसफ्यूजन के थ्रू हो सकते हैं, बट जो हेपेटाइटिस ई है फीको ओरल रूट के थ्रू जो फीकल मटेरियल है उसके द्वारा होता है हेपेटाइटिस ए एंड ई। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? ई। नेक्स्ट है the virus that cause the dengue. Dengue को कॉज करने वाला वायरस क्या है? फ्लेवी वायरस, जो कि फ्लेवी विरेडा फैमिली से बिलोंग करता है। डेंगू का वायरस क्या है? तो वो flavi virus. Next is the modifiable risk factor of hypertension और all of the following except. तो मॉडिफाइबल फैक्टर सभी हैं किसी एक को छोड़कर। That means आपको नॉन मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर बताना है जिसको हम कंट्रोल नहीं कर सकते। ऑप्शन में सॉल्ट इंटेक, ओबेसिटी, अल्कोहल या फिर जेनेटिक फैक्टर्स। जिस चीज़ को हम कंट्रोल नहीं कर सकते वो है जेनेटिक फैक्टर। बाकी सभी मॉडिफाइबल, हम इनको चेंज कर सकते हैं, नमक कम खा सकते हैं, मोटापे को एक्सरसाइज से घटा सकते हैं, अल्कोहल को स्टॉप कर सकते हैं, राइट। नेक्स्ट है यहाँ पर government launched N P C D C S programme to target. तो जो गवर्नमेंट ने लॉन्च किया था प्रोग्राम, नाम क्या था? N P C D C S programme. तो N P C D C S programme government ने लॉन्च किया था। तो इस प्रोग्राम में कौन कौन सी डिसीज इंक्लूड थी? ऑप्शन में cancer, cardiac disease, diabetes, all of the above. तो इसका आंसर क्या है? D, all of the above. क्योंकि गवर्नमेंट ने जो प्रोग्राम लॉन्च किया था national programme for prevention and control of cancer, diabetes, cardiovascular disease and stroke, तो इन डिसीज के लिए प्रोग्राम आया था। तो इसका आंसर क्या होगा? Fourth, all of the above.
नेक्स्ट है यहाँ पर a group of disease characterized by abnormal growth of cells capable of invading the adjacent tissue and even distant organ is called. तो ऐसी एबनॉर्मल ग्रोथ हो रही है सेल्स की, एक ऑर्गन से दूसरे में फैल सकती है, इनका इन्वेजन हो सकता है दूसरे ऑर्गन के लिए, तो ये क्या कहलाएंगे? ऑप्शन में hypertension, cancer, coronary artery disease या फिर डायबिटीज मेलाइटिस। तो ये जो सेल्स हैं एबनॉर्मल तरीके से ग्रोथ हो रही है, तो ये किस में होती है? कैंसर में ही होती है। तो आपका आंसर क्या होगा? Cancer. Next is cancer that spread to regional lymph node and distant organ is called. तो ऐसा कैंसर जो रीजनल लिम्फ नोड्स स्प्रेड हो रहा है दूसरे ऑर्गन्स के लिए, दूर के अंगों में फैल रहा है, तो क्या कहलाएगा? ऑप्शन में primary tumour, secondary tumour, lymphoma या फिर ल्यूकेमिया। तो ये क्या कहलाएगा? सेकेंडरी ट्यूमर, क्योंकि इसने एक ऑर्गन को अफेक्ट करके दूसरे बॉडी पार्ट में भी एंटर हो गया है। नेक्स्ट यहाँ पर the adverse effect of obesity और all of the following except. तो मोटापे के सभी एडवर्स इफेक्ट हैं किसी एक को छोड़कर। ऑप्शन में hyperlipidemia, glucose intolerance, hypotension, coronary heart disease. तो ओबेसिटी के कारण सभी प्रभाव हो सकते हैं। हाइपरलिपिडेमिया, लिपिड का डिपोजिशन हो सकता है आर्टरीज में, ग्लूकोज इंटॉलरेंस होगी, कोरोनरी हार्ट डिसीज होगी। बट जो हाइपोटेंशन की कंडीशन है, जो भी लोग मोटे हैं उनको हाइपरटेंशन होता है, ना कि हाइपोटेंशन। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? Hypotension. Next, xerophthalmia can be controlled by administration of which of the following. तो जीरोप्थैल्मिया को क्या एडमिनिस्टर करके कंट्रोल कर सकते हैं? ऑप्शन में vitamin D, vitamin six, vitamin A या फिर विटामिन ई। जीरोप्थैल्मिया के होने का रीजन क्या है, कारण क्या है? विटामिन ए की कमी, तो वही देंगे जिससे ठीक होगा। तो आंसर आपका क्या होगा? Vitamin A. Next is diabetes mellitus is usually recognised by. Diabetes mellitus को हम कैसे रिकॉग्नाइज करेंगे? ऑप्शन में है albuminuria, high SGPT level, glycosuria, urea in the urine. तो डायबिटीज मेलाइटिस को चेक करने के लिए सही पता क्या चलेगा? ग्लाइकोस यूरिया। क्या है? Glycosuria. Next, Wilson's disease characterised by. Wilson's disease का लक्षण क्या है, यहाँ पर विशेषता क्या है? ऑप्शन में respiratory difficulty, accumulation of copper in liver, kidney and brain, improper development of organ या फिर नन ऑफ these. तो विल्सन डिसीज का जो कैरेक्टरिस्टिक है वो क्या है? Accumulation of copper in liver, kidney and brain. तो कॉपर का एक्यूमुलेशन होना, जमा हो जाना कहाँ पर? लिवर, किडनी और ब्रेन में। नेक्स्ट यहाँ पर which is the following disease not a cancer. इनमें से क्या है जो कैंसर नहीं है? ऑप्शन में ग्लूकोमा, ल्यूकेमिया, सार्कोमा, कार्सिनोमा। तो जो नहीं है वो क्या है? ग्लूकोमा।
नेक्स्ट है यहाँ पर the goal of national framework for malaria elimination in India is by. तो जो गोल रखा है national framework for malaria elimination का, तो इंडिया से कब तक मलेरिया को एलिमिनेट करना है? ऑप्शन में 2024, 2025, 2027 या फिर 2030। तो टारगेट कब तक का है? 2030 तक हमें भारत से मलेरिया को एलिमिनेट करना है। Next is the national health programme that aims to reduce maternal mortality among pregnant women by encouraging them to deliver in government health facilities is called. तो ऐसा नेशनल हेल्थ प्रोग्राम जिसका जिसने एम रखा है कि जो मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट को हमें क्या करना है, कम करना है, ताकि और जो मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट को कम कैसे करना है, ताकि जो भी प्रेग्नेंट वुमेन है गवर्नमेंट हेल्थ फैसिलिटीज़ में अपनी डिलीवरीज करवाएं। तो ऑप्शन में जननी सुरक्षा योजना, नवजात शिशु कार्यक्रम, रोगी कल्याण समिति, नन ऑफ the अब तो क्या है जननी सुरक्षा योजना। इसी का अहम है कि इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी को बढ़ावा दिया जाए जिससे मैटरनल डेथ और इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट को कम किया जाए। नेक्स्ट आया था national programme for family planning launched officially in the year. National programme जो कि फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम है कब ऑफिशियली लॉन्च हुआ था? तो ये हुआ था 1952 में। Next national AIDS control programme includes. तो नेशनल एड्स कंट्रोल प्रोग्राम में क्या क्या इंक्लूड है? ऑप्शन में IEC activities, AIDS education, university talks AIDS programme और फिर फोर्थ ऑल ऑफ this. तो ये सभी हैं यहाँ पर, राइट। नेक्स्ट है under the WHO vision 2020 programme the safe strategy is adopted for the. तो WHO का जो विजन 2020 प्रोग्राम इसके तहत सेफ स्ट्रेटजी लाई गई थी, तो इसका मतलब क्या है? S surgery, A antibiotic, F facial cleanliness, E environmental hygiene. तो ये किसके लिए सेफ स्ट्रेटजी आई थी? आई थी ट्रोकोमा के लिए। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा आपका? Trachoma. Next is in which of the following city elephant festival is celebrated. तो किस शहर में एलिफेंट फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये होता है राजस्थान के जयपुर में। नेक्स्ट है यहाँ पर international yoga day is celebrated on. तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस हम कब मनाते हैं? 21 जून को। तो आंसर क्या होगा आपका? Third, twenty first June. Next है यहाँ पर which is the most popular classical dance form of Tamil Nadu. तो इनमें से तमिलनाडु का क्लासिकल डांस कौन सा है? तो वो है भरतनाट्यम। नेक्स्ट है यहाँ पर the study of atmosphere is called. तो मौसम के अध्ययन को क्या कहा जाता है? ऑप्शन में जियोलॉजी, नेफ्रोलॉजी, मेट्रोलॉजी या फिर सेस्मोलॉजी। तो जो स्टडी ऑफ एटमॉस्फेयर है क्या है कहलाती है? मेट्रोलॉजी, अंतरिक्ष विज्ञान।
नेक्स्ट है यहाँ पर the state in which Konark temple is present. तो कहाँ पर है कोणार्क मंदिर? तो यह है उड़ीसा में। Next is a 5 year old child is admitted in hospital. The best nursing action for parents who are displaying anger and guilt is. तो एक 5 साल का बच्चा यदि हॉस्पिटल में एडमिट है तो आपका बेस्ट नर्सिंग एक्शन क्या होगा उन पेरेंट्स के लिए जिनको गिल्ट हो रहा है कि उनके कारण प्रॉब्लम हुई है उनके बच्चे को। ऑप्शन में है give personal example that are similar to their situation, distract their attention to, to something less painful, explain the dangers of excess anxiety and guilt, anticipate their emotional response and, uh, acknowledge them. तो आप क्या करेंगे यदि किसी का 5 साल का बच्चा हॉस्पिटल में है तो एज अ नर्स आप क्या करेंगे जिन पेरेंट्स को बहुत ज़्यादा एंगर है, गिल्ट हो रहा है कि उनके कारण ये सब हुआ है, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, anticipate their emotional response and acknowledge them. उनकी जो भावनात्मक प्रतिक्रियाएं हैं उनको आप अनुमान लगाएं और उनको समझने की कोशिश करें, ना कि उनको चिल्लाएं। नेक्स्ट यहाँ पर when a child is in acute phase of nephrotic syndrome, which of the following is an essential measure the nurse would should do. तो यदि कोई बच्चा nephro-, acute phase of nephrotic syndrome में है तो आप कौन सा काम सबसे पहले करेंगे? ऑप्शन में है urine dipstick to be done every hour, measure abdominal girth every 2 hour, check haematocrit value every 12 hour, weight and weight the child daily. तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, बच्चे का इनपुट आउटपुट डेली चेक करना है, तो इस, आपको इसके लिए सही तरीका क्या होगा, बच्चे का वेट चेक करें। तो आपका आंसर क्या होगा, weight the child daily. Next is which of the following is an early finding a nurse would expect to observe if a patient were to develop thrombophlebitis following an intravenous infusion. तो निम्नलिखित में से कौन सी आपकी अर्ली फाइंडिंग होगी जो नर्स को यह देखने में एक्सपेक्ट करेगी, ऑब्जर्व करेगी कि जो थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस की कंडीशन हुई है इंट्रावीनस इन्फ्यूजन के कारण वो ज़्यादा बढ़ तो नहीं रही है। ऑप्शन में mottling and coolness, erythema and heat, leaking of fluid and numbness, pallor and swelling. किससे पता चलेगा? एरिथेमा एंड हीट से। नेक्स्ट है while providing health education in the community on prevention of osteoporosis, nurse should emphasize on. तो यदि आप कम्युनिटी में हेल्थ एजुकेशन दे रहे हो इसको लेके, ऑस्टियोपोरोसिस को लेके, तो आप क्या बताएंगे? ऑप्शन में eliminating smoke, minimising sun exposure, restricting sodium intake, restricting exercise. तो आपकी जो फर्स्ट प्रायोरिटी होगी ऑस्टियोपोरोसिस के पेशेंट के लिए तो वो क्या होगी, स्मोकिंग को एलिमिनेट करें, धूम्रपान को खत्म करना।
नेक्स्ट है यहाँ पर the diagnosis of a patient assigned to the nurse is right sided heart failure expect while assessing. तो आप किसी right sided heart failure patient को चेक कर रहे हो तो एज अ नर्स आप क्या पता चलेगा कि सही है या नहीं। जो राइट साइडेड हार्ट फेलियर का साइन इनमें से कौन सा है आपको ये बताना है। ऑप्शन में peripheral oedema, decrease urinary output, shortness of breath या फिर सीजर एक्टिविटी। तो क्या होगा? Peripheral oedema. Next is a woman is diagnosed to have severe anaemia when the haemoglobin is below. तो सीवियर एनीमिया कब कंसीडर किया जाएगा? ऑप्शन में seven gram per DL, ten gram per DL, eleven gram per DL या फिर ट्वेल्व ग्राम पर डीएल। तो सीवियर एनीमिया कब कंसीडर किया जाता है? जब haemoglobin less than seven gram per DL हो जाए। Next is flexible connective tissue that is attach to bone at the joint is called. तो ऐसे फ्लेक्सिबल कनेक्टिव टिश्यू जो बोन को जॉइंट से अटैच करते हैं वो क्या कहलाते हैं? ऑप्शन में कार्टिलेज, टेंडन, नर्व्स या फिर मसल्स। तो ये टिश्यू क्या कहलाएंगे? कार्टिलेज। नेक्स्ट है वैक्सीन टू कंट्रोल डायरिया। तो डायरिया को कंट्रोल करने वाली वैक्सीन कौन सी है? वो है rota virus vaccine. Next is the priority intervention under adolescent health programme are. तो प्रायोरिटी इंटरवेंशन आपका क्या होगा एडोलेसेंट हेल्थ प्रोग्राम को लेके? ऑप्शन में iron and folic acid supplementation, menstrual hygiene, preventive health checkup और ऑल ऑफ the above. तो हो गए सभी, क्या होंगे? All of these. Adolescent health programme में आप सभी आपके इंटरवेंशन होने चाहिए। नेक्स्ट है the key activities under menstrual hygiene scheme are. तो मेंस्ट्रुअल हाइजीन स्कीम के तहत कौन सी एक्टिविटी आएगी? की एक्टिविटी है जो कि ऑप्शन में safe disposal of sanitary napkin, sourcing and procurement of sanitary napkin, storage and distribution of sanitary napkin, all of these. तो क्या होंगे? सभी है मेंस्ट्रुअल हाइजीन स्कीम की एक्टिविटीज। नेक्स्ट है all of the following are route of a transmission of HIV virus except. तो सभी एचआईवी वायरस के ट्रांसमिट होने के रूट हैं किसी एक को छोड़कर। ऑप्शन में sexual transmission, blood contact, fomite transmission, maternal fetal transmission. तो जो नहीं है वो क्या है? फॉमिट ट्रांसमिशन। फॉमिट ट्रांसमिशन के द्वारा एचआईवी ट्रांसमिट नहीं होता है। नेक्स्ट है यहाँ पर impairment of heart function due to inadequate blood flow to the heart compared to its need caused by obstructive changes in the coronary circulation of the heart is called. तो ऐसी कंडीशन जिसमें ब्लड का फ्लो इनएडिक्वेट हो रहा है, हार्ट के लिए जितनी ज़रूरत है उतना नहीं हो रहा है, कुछ बीच में फ्लो में क्या आ रहा है, रुकावट आ रहा है, तो ये किसके कारण हो रहा है? ऑप्शन है heart failure, coronary heart disease. तो ये किसके कारण हो रहा है? हो रहा है कोरोनरी हार्ट डिसीज। इस सिम्टम यहाँ पर किसके शो हो रहे हैं? कोरोनरी हार्ट डिसीज के।
Next, mission Parivar Vikas is initiative directed to. Mission Parivar Vikas का इनिशिएटिव किसके लिए था? ऑप्शन में promote antenatal care, breast feeding, promote family planning या फिर प्रमोट सेफ सेक्सुअल प्रैक्टिस। तो मिशन परिवार विकास किसके लिए आया था? फैमिली प्लानिंग के लिए। नेक्स्ट है how many disease are covered under national vector borne disease control programme. तो कितनी डिसीज हैं जो national vector borne control programme के तहत यूज असेस किया जाता है उनको? तो टोटल सिक्स डिसीज। नेक्स्ट है यहाँ पर Pradhan Mantri Surakshit Matritva Abhiyan was launch to provide fixed day assured comprehensive and quality antenatal care universally to all pregnant women is. तो प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान के तहत जो quality based antenatal care provide करवाई जानी, तो किस ट्राइमेस्टर में प्रोवाइड करवाई जानी है? तो जो प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान है ये सेकेंड एंड थर्ड ट्राइमेस्टर के लिए है। तो वहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? Second and third trimester. Next is the oral contraceptive package of Mala D contains. तो माला डी में कितनी गोलियां होती हैं? तो इसमें total 21 oral contraceptive pills and 7 iron pills हैं जो टैबलेट रहेंगी। Next the natural family planning methods are all of the following except. तो नेचुरल फैमिली प्लानिंग मेथड सभी हैं किसी एक को छोड़कर। तो simple symptothermic method, cervical mucus method, basal body temperature method, use of condom. तो नेचुरल पूछा है, यूज ऑफ कॉन्डोम क्या है? एक बैरियर मेथड है। नेक्स्ट है यहाँ पर the mode of action of hormone releasing intrauterine devices. तो मोड ऑफ एक्शन क्या है हार्मोन रिलीजिंग इंट्रायूट्राइन डिवाइस में, आईयूसीडी में? ऑप्शन में है enhance the cellular response in the endometrium, increase the viscosity of the cervical mucus, increase sperm motility and capacitation, creates a favourable environment for implantation. तो जो मोड ऑफ एक्शन पूछा है हार्मोन रिलीजिंग इंट्रायूट्राइन डिवाइस का, वो क्या है? Increase the viscosity of the cervical mucus. Next is all of the following are barrier method of contraception except. तो सभी बैरियर मेथड हैं किसी एक को छोड़कर। ऑप्शन में है डायफ्राम, नोवाटी, वेजाइनल स्पॉन्ज और कॉन्डोम। तो नोवाटी क्या है? बैरियर मेथड नहीं है। Next is national mental health policy of India was launched in. तो नेशनल मेंटल हेल्थ पॉलिसी कब लॉन्च हुई थी? हुई थी अठारह सौ सॉरी नाइनटीन एट्टी टू में। Next is the nurse informs the physician about the deviation in the recovery of a patient by understanding that certain remedial action are necessary. It is an example of. तो किसका एग्जाम्पल है? Basic level of critical thinking का।
नेक्स्ट है यहाँ पर nurse must consider the following five rights while administering the medication except. तो पांच राइट दिए जाते हैं एक नर्स के लिए मेडिकेशन एडमिनिस्टर करने में, वो सभी किसी एक को छोड़कर। ऑप्शन में right patient, right posture, right time, right dose. तो वो क्या है जो वो है right posture. Next is a technique of repeating the main message expressed by the nurse is called. तो जो टेक्निक कोई नर्स यूज करती है किसी एक मेन मैसेज को रिपीट करने के लिए, तो वो क्या कहलाएगी? ऑप्शन में लिसनिंग, रेस्टेटिंग, क्लैरिफिकेशन या रिफ्लेक्शन। वो क्या कहलाएगी? रेस्टेटिंग, दोबारा से कहना। Next is a newborn is assessed for Apgar at five minutes after birth, the score is eight, what does this indicate? यदि कोई न्यूबॉर्न का जन्म के पाँच मिनट बाद अपगार स्कोर चेक किया गया और अपगार स्कोर एट आया है, that means उसकी कंडीशन कैसी है? ऑप्शन में no depression, mild depression, moderate depression है फिर सीवियर डिप्रेशन। तो यदि अपगार स्कोर एट आता है that means baby good condition में है। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? No depression. Next next is beneficiaries of Suman except. तो सुमन स्कीम है उसके बेनिफिशियर सभी हैं किसी एक को छोड़कर, तो क्या है? All children up to three year, तीन साल तक के बच्चे। नेक्स्ट है यहाँ पर India observe national vaccination day every year on. तो हमारे साल नेशनल वैक्सीनेशन डे कब मनाते हैं? सोलह मार्च को। नेक्स्ट है यहाँ पर the time interval between the invasion by the infectious agent and just show her sign and symptom, it's known as the incubation period, right. Next है यहाँ पर the person who transmit the message is called. तो कोई पर्सन अपना मैसेज ट्रांसमिट कर रहा है वो क्या कहलाएगा? Encoder. Next is tone of voice, facial expression and body language belongs to which type of communication. तो यहाँ पर tone of voice, facial expression और बॉडी लैंग्वेज किस टाइप के कम्युनिकेशन में आएंगे? वर्बल, नॉन वर्बल, फॉर्मल या फिर स्ट्रक्चर्ड। तो ये आएंगे नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में। नेक्स्ट है आइडेंटिफाई this instrument. तो ये क्या है यहाँ पर? ये है बीपी हैंडल। नेक्स्ट आया था lumbar cannula, sorry lumbar puncture needle आई थी। लास्ट आया था यहाँ पर डिफेब्रिलेटर। I hope आपको ये आंसर की हेल्पफुल रहे। नेक्स्ट जो आंसर की है वो भी इसके कुछ टाइम के बाद विद इन वन और टू our के बाद आपको दे दी जाएगी चैनल पर, तो आप लोग देख सकते हैं। So guys, thank you for watching us, bye bye.